को आज सुबह से हेड़ दिया, हिला दिया। बोलो सब हिला के आए हो ना सब दूसरे लोग को, पहले खुद हिले फिर दूसरे को हिला के आए। देख लेना आप सब होशियार हो, चालाक हो, पता है मैंने आज क्या सुबह से कितने को हिलाया। हाँ? कुछ नहीं तो ट्रैफिक में क्रॉस करते गए, मालूम नहीं पड़ता है क्या, मैं ऐसा गाड़ी चलाता है, मैं क्रॉस कर रहा हूं दिखता नहीं है क्या?
डबल हो जाता है टेम्परेचर भी, बाहर का टेम्परेचर भी गर्म और अंदर से भी गर्म।
हाँ? वो बाहर का हो ना हो, अंदर तो चालू ही है। बाहर का बहाना मत निकालो, वो अंदर का ही है सब। तो हम ये बात कंटिन्यूअस, सो when अभी ये क्यों बता रहा हूं आज, ये क्यों बताते हैं भगवान हमें, ये क्यों सुझाते हैं कि अगर मेरे अंदर ऐसा हो रहा है तो I have to be alert, that's all. I should not allow it to move forward. अगर ऐसी कोई भावना हो रही है मेरे अंदर या कोई और मेरे पे कर रहा है तो उसका कहां फुल स्टॉप लाओ, उस, उस पे फोकस करो। बारिश आती है तो आप छाता और रेनकोट लेते हो ना, भीगना नहीं है इसलिए, बराबर है। ये सुनामी आया, ये अभी ये फैनी आया, लेकिन कितना नुकसान हुआ? नॉर्मली लाखों लोग मरते हैं और लाखों लोग को करोड़ों का नुकसान होता है, लेकिन इस टाइम हमको पहले से पता था, इसलिए सब तैयारी करने करी, तो जो दो चार भाग्य दुर्भाग्यशाली थे वही बेचारे मरे इंसान के स्वरूप में, बाकी तो और कितना नुकसान हुआ वो तो किसी को मालूम नहीं है। लेकिन जिसने अपने आप को बचाने की तैयारी की वो सारे बच गए, जिसने नहीं की वो खत्म हो गए। तो अभी आज हमें ये देखना है कि हम हर क्षण टूट रहे हैं, हमारे अंदर बहुत त्रुटियां हैं, इम्परफेक्ट त्रुटियां यानी इम्परफेक्शन। हम कोई परफेक्ट है क्या? हमारे सबके अंदर कोई ना कोई गल-, गलतियां हैं। अगर मेरे, हम सब इतने ज्ञानी हैं कि मेरे अंदर गलती है तो दूसरे पे भड़कना है क्या? क्या तू तेरे अंदर कभी गलती नहीं थी क्या? हम जब दूसरे पे भड़कते हैं तो अपने को याद करना है, भैया पांच मिनट में पहले मैं भी ऐसा ही था या ऐसे ही थी, तो मुझे भड़कने का क्या मतलब है? वो बेचारा उसके अंदर कंट्रोल नहीं हुआ तो उसने बाहर भड़का कर दिया। कोई बात नहीं भैया, शांत हो जाओ, पानी पिलाऊं क्या?
सो आपने क्या किया? स्टॉप कर दिया वो। और अगर आपने वो आग पकड़ ली तो वो तो जला हुआ है, आपको भी जला रहा है। और वो आपके पास ऑप्शन है जलना के नहीं जलना। अभी समझ में आया ज्ञानियों? आप यहां जो आए हैं ना, तो अभी आप ज्ञानी बनना है आपको कि कोई जल रहा है उसी लिए वो हमको जलाने आ रहा है, वो भड़का कर रहा है, वचन से कर रहा है या एक्शन से कर रहा है, या अंदर वो बुलबुला उसका चल रहा है, हाँ, भरा हुआ है अंदर अंगारा, तो वो उसका प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम मैं क्यों लूं? मेरे को गाली दिया क्या? हम्म, मेरे को ऐसा बोला क्या, तेरे को नहीं छोड़ूंगा। अरे भैया वो एक वो डिस्टर्ब मोड में है, वो जो भी बोलता है उसको कान में और दिल पे मत लगाना। और जिसने लगा दिया वो गया का बारह के भाव में। तुझे नहीं छोड़ूंगा, तुझे ऐसा करूंगा, तुझे तेरे खानदान का ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, कहां तक पहुंच जाता है। और फिर सालों साल दुश्मनी करते रहते हैं, सालों साल दुश्मनी करते रहते हैं। और उसका परिणाम क्या? महावीर स्वामी भगवान के जीवन में से सीखना है हमें। क्या सीखना है? क्या सीखना है कि भाई जब भगवान को भी कोई नहीं छोड़ता है तो मैं कौन सी खेत की मूली हूं? तो कहां से हुआ? साइंस क्या था उसका, विज्ञान क्या था? यही, ये भड़कने का, ये तड़कने का, ये टूटना। टूटना वो तो लास्ट डेस्टिनेशन है। शुरू कहां से होता है? भड़कना। पहले दिल से भड़कता है, फिर मुंह से भड़कता है, फिर हाथ पैर से भड़कता है, एक्शन से भड़कता है। तो कोई भड़का हुआ है तो आपने भी वैसे ही करना शुरू कर दिया, तो आप वो तो टूटा हुआ है, आपको भी तोड़ रहा है। अभी आपके पास ऑप्शन है टूटना या ना टूटना। समझ में आया? तो ये Akshay Tritiya आज महत्व का इसलिए है कि मुझे नहीं टूटना है। किसको टूटना है बोलो? हाँ, किसको टूटना है? टूटने आए यहां कि टूटना, टूटना, टूटा हुआ जोड़ने आए?
टूटना नहीं और तोड़ना नहीं है।
हाँ, कोई तोड़ रहा है, कोई जल रहा है तो हम पानी का काम करें, हम मट्टी का काम करें कि उसकी जलन पहले मेरी जलन, मुझे मैं ना जलूं। फायर ब्रिगेड वाला जो होता है, हाँ, वो खुद पहले फुल्ली इक्विप्ड होता है कि भाई दूसरे के बचाने के चक्कर में मैं मत, तो खुद प्रोटेक्ट करके आज जा, फुल तैयार होके जाता है दूसरे को बचाने के लिए। वैसा काम हमें हर क्षण करना है। भगवान बोलते हैं ये फायर ब्रिगेड का काम। पूरी दुनिया है ना उबली हुई है, पूरी दुनिया उबला हुआ गोला है, गोला, अनंत अनंत जीव भंडार है, कोई ना कोई कहां ना कहां जल ही रहा है और उसकी जलन कहां ना कहां कैसे ना कैसे हमको उसकी असर हो रही है। तो अभी मुझे ये सारे जलन से बचने के लिए सबसे पहले अपने खुद का कवच बनाओ। चाहिए कि नहीं कवच? हाँ, भगवान नाइन लेयर्स का कवच देने वाले हैं। अगर वो नाइन लेयर्स का कवच आपने पहन लिया आज, हाँ, तृतीय त्रिपदी यानी थ्री इंटू थ्री नाइन, तृतीय त्रिपदी, आज तृतीय दिन है ना, तो भगवान बोलते हैं ऐसे नौ कवच दूंगा मैं आपको, ताकि आपको कभी कोई टच ही ना कर सके, बाहर वाले ना अंदर वाले। देखो आपने पूरा कवच अंदर से पहन, ऊपर से पहन लिया, लेकिन जलन तो अंदर से हो रही है, उसका क्या करोगे? कवच पूरा अंदर से, ताकि बाहर की बुलेट आपको ना लगे, लेकिन अंदर से जो बुलेट निकल रही है उसका क्या?
जो कर्म शरीर के हिसाब से निकल रहा है।
हाँ, देखो मूल तो अंदर से निकल रहा है, बाहर से तो आपने दूसरे से प्रोटेक्शन किया, लेकिन अंदर की जो जलन है उसका प्रोटेक्शन कहां से करेंगे? तो भगवान ने कहा ये मेरा जो कवच है वो अंदर से खड़ा होगा तो वहां का वहां शूट एट साइट, बाहर से आएगा तो उसको भी रोक लेना है, उसको भी रोक लेना है। बाहर वाले को खाली रोकना है, उससे साथ ज्यादा झमेला नहीं करना है हमें। तूने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों, ए, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, तू अपना प्रोटेक्शन कर, छाता लेकर चलते रहे सीधा सीधा। ये बारिश क्यों बरसा है, ये पानी इतना थोड़ा बूंद मेरे पर क्यों आ गई, ये ऐसा मेरे ऊपर क्यों हो गया, ऐसा बोलते फिरोगे क्या? रेनकोट डाला, छत्ती ली, अपने आप का प्रोटेक्शन किया, आगे बढ़ो। कौन क्या कर रहा है उसके अंदर झमेले में पड़ना नहीं है। अगर दूसरे के झमेले में घुसने की कोशिश की तो तेरा जलना निश्चित है। समझ में आया कि नहीं? ये दो हजार पूरा अठारह में हमने यही साइगल साहब की बात से आपको सबको बता दिया। हाँ हाँ, दिल जलता है तो जलने दे, आंसू न बहा फरियाद न कर, आंसू न बहा फरियाद न कर, दिल जलता है तो जलने दे। यूं नाम वफा बर्बाद न कर, यूं नाम वफा बर्बाद न कर, ओ जलाते हैं तू क्यों जलता है, दिल जलता है तो जलने दे, आंसू न बहा फरियाद न कर, दिल जलता है तो जलने दे। तो क्या बताया, बहुत बड़ी बढ़िया बात बोल, दिल जलता है तो जलने दे। वो उन्होंने उपाय नहीं बताया क्योंकि उसके पास था नहीं, वो ज्ञानी नहीं है। वो खाली इतना बोल रहे अंदर जलता है तो उसको जलने दे बे, तू उसके ऊपर ध्यान मत दे। लेकिन ये संभव है क्या? संभव नहीं है। तो अभी भगवान उसका उपाय क्या बताते हैं? भगवान बोलते हैं कि वो जलता है तुझे पता चला ना, हाँ, तो पहले अपनी जलन को खत्म कर। तो आज मैं उसकी जड़ी बूटी दे रहा हूं, आज मैं उसकी जड़ी बूटी दे रहा हूं और उसके अंदर तीन निर्णय लेने हैं तुझे, खुद के निर्णय लेने, अंदर के निर्णय। अगर तू ये तीन निर्णय अंदर ले लेता है तो तेरा अंदर का जलन, हाँ, तू अपने आप को पहले अंदर से फायर प्रोटेक्शन का इंटरनल, ये पूरे बिल्डिंग में आजकल मालूम है मैंडेटरी है फायर प्रोटेक्शन हर बिल्डिंग में। ये तो अभी पुराने बिल्डिंग में कुछ नहीं है, लेकिन आप नए नए टावर्स में जो देखते हैं, जो टावर्स खड़े हो गए हैं, तो उसके अंदर कंपलसरी फायर, वो सब बड़े बड़े पाइप होते हैं, हाँ, हर माले पे होते हैं, और नीचे ऐसे तीन बम्बू लगाए हुए हैं, फुल फोर्स में पानी जाए, पच्चीस मार का टावर हो, चालीस पैंतालीस माला का टावर हो, ऊपर तक पानी जा सके, ऐसे सब फायर प्रोटेक्शन डिवाइसेस कंपलसरी हर मकान में नए टावर में फिट किए जाते हैं। आपको मालूम है? कितने लोगों को मालूम है? जो टावर में रहते, नए टावर में जो रहते उसको तो मालूम ही होगा, उस हर एक पैसेज में लगाया हुआ वो आप देखते होंगे, देखा है कि नहीं? आप रहते नहीं लेकिन कभी जाते तो होंगे ना, तो देखा होगा वो आपने, वो लाल कलर का वो सब पाइप, हाँ। और हर घर में, हर घर में स्प्रिंकलर बोलते हैं, स्प्रिंकलर। तो जैसे फायर हुआ ना तो स्प्रिंकलर चालू हो जाएगा, तो जहां भी फायर का कारण है ना उसके ऊपर पानी छिटकना शुरू हो जाता है, तो फायर फैलता नहीं है। ये तो practical, ये टेक्निकल डिवाइस है, साइंटिफिक। भगवान ने आज से छब्बीस सौ साल पहले ये इंटरनल टेक्निकल डिवाइस दिए। बोले भाई तू जलता कहां से है, तेरे शॉर्ट सर्किट कहां होता है? बिल्डिंग में तो इलेक्ट्रिक में होता है शॉर्ट सर्किट, हाँ, और तेरे शरीर में कहां होता है?
वो चित्त में मत बोल, दिल में बोलो। शॉर्ट सर्किट कहाँ होता है? दिल में होता है। और जलन कहाँ होती है? दिल में। तो अभी उस जलन को कैसे खत्म करना, उसके तीन निर्णय लेने हैं कि मैं जलता हूं उसका स्वीकार कर पहले। तो आप स्वीकार कर रहे हो क्या कि मैं जलता हूं? कितने लोग स्वीकार करते हैं कि हम सब जलते हैं अंदर से? हाँ, और जो लोग स्वीकार नहीं करते वो भगवान है। वापस पूछता हूं, कितने लोग को लगता है हम सब, मैं अंदर से जलता हूं? हाँ, वो आधा आधा हाथ नीचे रखता है, मैं जलता हूं कि नहीं, मैं जलता हूं कि नहीं? ए जलता है तू। भगवान बोलते हैं तू अगर तू नहीं जलता है तो तू भगवान है, यहां आया है क्यों मेरे पास? यानी हम सब जलते हैं, उसका सबसे पहले स्वीकार करना पड़ेगा कि मैं अंदर से खोखला हूं, जल रहा हूं, इसका स्वीकार करना पड़ेगा। ના મને કઈ નથી થયું, તમને થયું હશે, જલતા હે જલતા હે, મને કાંઈ, મને કાંઈ જલન નથી થયું. હે, તમારું ખસી ગયું લાગે છે, મારું નથી ખસી ગયું. वापस पूछता हूं, कितने लोग अंदर से जल रहे हैं उसका स्वीकार करते हो? मैं तो करता हूं भाई, मैं तो जल रहा हूं। हाँ? हम सब अंदर से जल रहे हैं, उसका जितना जल्दी स्वीकार करेंगे उतना जल्दी उसका निपटारा होगा। डॉक्टर के पास जाए, ના ના હું તો ખાલી તમારી ખબર પૂછવા આવ્યો છું. હે ગેલ સફા, હે કેમ છો તમે, કેમ છો આટલા બધા દર્દીઓને તપાસતા તપાસતા? હા, એ દસ ડોક્ટર પાસે જાય ને અગિયારમાં ને કે જો તારો તારો ઈલાજ આમ થાય. એટલા શાણા છે આપણે, પોતાનો ઈલાજ ના કરે, એ ડોક્ટરને બતાવે કે એને એનો ઈલાજ શું કરવો. सो फर्स्ट, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। This is very very important because we don't accept कि मैं अंदर से जल रहा हूं, मैं अंदर से वाकई ही टूट रहा हूं, मैं दर्दी हूं, खुद ही दर्दी हूं। ये एक्सेप्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। भगवान ने कहा Akshay Tritiya के दिन जो इंसान, जो जीव वो एक्सेप्ट करता है कि there is some problem in me and I am burning, accept, I accept that I am burning from inside, इसी का इलाज हो सकता है।
नहीं तो उसको भगवान भी बचा नहीं सकते, क्योंकि भगवान आपके नौकर नहीं है, भगवान आपका काम नहीं करने वाले हैं। ઘણા લોકો જાય, ભગવાન હા આટલા રૂપિયા નાખું જોજો ભાઈ, ભંડારમાં નાખું છું, તમને દેખાય છે, આ આટલા નાખ્યા, હવે આટલું કામ થવું જોઈએ, તારા બાપનું નોકર હે કે સવા રૂપિયો નાખું ને અહીંયા સવા કરોડ મળે. હે હવે સવા રૂપિયાનો જમાનો, સવા રૂપિયો મળતો જ નથી, તો કે અગિયાર નાખું, તો હવે તો ભિખારી અગિયાર નથી લેતા. હે તો હવે પચાસ ને તો સોની નોટ જ વેલિડ ગણાય છે, બાકી એની નીચેની તો ભિખારીઓ હે ખાલી નાસ્તાના પેકેટ દસ રૂપિયાના મળે, ઓલા પાઉચ, અડધો એક કલાક બે કલાક આરામ રહે એના માટે, હે? ચટપટ KitKat. So don't try to buy anybody. हम लोग क्या सोचते हैं, શોર્ટકટ મારો, ભગવાનને વેચ ખરીદવા નીકળી જાય. હે ભગવાન, આટલા જેટલા મંદિરો છે એના જેટલા ભંડારો ભરાય છે એનું કારણ શું? કારણ શું? કંઈક ને કંઈક છુપી ઈચ્છા. બહારથી એકદમ શરીફ અને દેખાતો માણસ, white and white, full tight, ઇસ્ત્રી કડક, હમ સોફિસ્ટિકેટેડ, હમ બીએમડબલ્યુમાંથી બહાર નીકળે, પણ મંદિરમાં એ ભિખારી જ છે. કંઈક પોતાની માનતા પૂરી કરવા આવ્યો. જ્યાં જ્યાં માનતા પૂરી છે, બધી આશાપુરી દેવીઓ ત્યાં લાઈન લાગી છે. મણિભદ્ર વીર ને આ ને તે ને, જ્યાં નામ થયું ત્યાં લાઈન શરૂ. હમ આજથી પંદર વીસ ત્રીસ પચીસ વર્ષ પહેલા પૂનમિયાઓ, હવે અમાસ્યાઓ નીકળ્યા કે પૂનમમાં તો બહુ ગળદી થાય, તો હવે તિથિ બદલો ભાઈ, તો કે અમાસ્યા, કે પૂનમને દિવસે બહુ ગળદી તો આપણે અમાસ ચાલુ કરો, તો અમાસે ગળદી થઈ ગઈ, તો હવે શું કરો? તો કે આઠમ. એ બધી તિથિ એક દિવસ ભરાઈ જશે. હે? બીજ, આઠમ, પાંચમ. અરે ભાઈ, તારો તું કેટલી તીર્થની યાત્રા કરીશ કે કેટલા આટા ફેરા આશીર્વાદ કરીશ, અંદરની જલન ઉપર ધ્યાન દે. હે?
અને આ જેટલા પૂનમિયાઓ અમાસિયાઓ બધા કરે શું? તો કે ટ્રેનમાં ટકાટક ટકાટક દાદાગીરી એ અને બધું ફિક્સ હોય, મોનોટોની, એની ગાડી ફિક્સ, એની જગ્યા ફિક્સ, એનું બધું ફિક્સ.
पूनम करो।
હા, એનું ત્યાં ભોજનશાળામાં જ્યાં જમવાનો હોય, નવકારશીનું સ્થાન હોય, એ ફિક્સ, ત્યાં કોઈ બીજાએ બેસવાનું નહીં. અને જ્યાં સમોસો શંખેશ્વર ગયો તો ઓલા શંખેશ્વર દાદાને જ હેરાન કરે વચ્ચેવાળા. બાકી આટલા બધા ભગવાન તીર્થંકર પરમાત્મા, હે, આચાર્ય ભગવાન તો આટલી બધી દેરીઓ બનાવી છે ને આટલા બધા ભગવાન નવરા બેઠા છે, ઈ ભગવાન સામે કોઈનું ધ્યાન.